हाय गाइस, आज के इस video में हम देखेंगे कि ESP32 board actually real world में दिखता कैसे है और जो हमें चीज़ें हैं कि हम उसकी पिन किस तरह से फाइंड कर सकते हैं, जैसा कि हमें इंटरनेट पे अवेलेबल डेटा शीट में दिखता है। तो वो सब देखेंगे, फिर हम उसको लाइक उसकी आईडी इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे और उसमें देखेंगे कि बोर्ड कैसे डिटेक्ट हो सकता है। तो थोड़ा सा एक बार टॉपिक देख लेते हैं हम क्या क्या कवर करने वाले हैं इस पर्टिकुलर video में। सो टॉपिक्स कवर हम करेंगे ESP32 pin diagram, pin diagram कैसा है ESP32 का, चिप कौन सी यूज़ होती है इसमें कम्युनिकेटेड विद PC, और ये बोर्ड कैसे कर सकते हैं हम डिटेक्ट PC में। जैसे आप खरीदते हो तो आपको पता कैसे चलेगा कि बोर्ड डेड है या नहीं है, है ना, तभी आप वापस रिक्वेस्ट भेज पाओगे। एक बेसिक आईडी सेटअप करने की कोशिश करेंगे जिसमें आ, हमें बोर्ड डिटेक्ट करना कैसे करें वो देखेंगे, और फिर एक सिंपल सा Blink Program बनाने की कोशिश करेंगे। तो ये है ESP32 का पिन डायग्राम। तो जैसे मैंने बताया था ये एक यूएसबी है, इसमें दो बटन है और इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिन्स होती हैं। इन पिन का क्या काम होता है कि ये कम्युनिकेशन के लिए हेल्पफुल होती हैं। अब जैसे आप कभी प्रोग्राम बनाओगे तो उसमें ऐसे ही होगा कि connect your wire to this pin, ऐसा, या इस पिन को उधर कनेक्ट कर दो, उस वाले पिन में ऐड कर दो। तो अब वो आप पता कैसे लगाओ कि आपके बोर्ड में वो पिन है कहाँ। तो अब जैसे अगर मैं आपको बोर्ड दिखाऊं, ये इस तरह का बोर्ड होता है। अगर आप देखें तो ये बिल्कुल काफ़ी सिमिलर रहेगा। ये मैं मोबाइल से भी एक बार आपको काफ़ी दिखाऊंगा कि ये एक्चुअली किस तरह से होता है। ये इसमें थोड़े फोकस ऑप्शन कम है मेरे वेबकैम में, तो मोबाइल पे थोड़ी देर के लिए स्विच होंगे। तो जैसे आप देख रहे हैं कि ये यूएसबी है, ये दो बटन हो गए और ये डिजिटल पिन्स है हमारी, जो कि ये इस तरह से हम यहाँ से यूज़ कर कर कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये पिन आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो, तो इसमें देखकर आप ये यूज़ कर सकते हो। तो मैं थोड़ी देर के लिए अब ये मोबाइल से video शूट करूँगा कि दिखाऊंगा कि आपको ये पिन कैसे फाइंड आउट आप कर सकते हो।
हाय गाइज, जैसे कि आप देख रहे हो ये एक्चुअल बोर्ड इस तरह का दिखता है। ये माइक्रो यूएसबी इसमें है और ये दो बटन है। और अब ये देखिए कि इसमें किस तरह से पिन की डिस्क्रिप्शन दी हुई है, थ्री वोल्ट, डी फिफ्टीन, ये इस तरह के हैं और इसको हम कनेक्ट इस साइड से कर सकते हैं। ठीक है, अब थोड़ा डायग्राम के हिसाब से, जैसे कि डायग्राम ऐसा है और ऐसा ही हमारा बोर्ड है, तो हम कोशिश करते हैं कि एक पिन ढूंढें। इसमें पिन हमारी ऐसा करते हैं G P I O twenty six pin ढूंढने की कोशिश करते हैं बोर्ड में कहाँ है। तो सबसे पहले जब भी आप डायग्राम देखोगे तो बोर्ड को इसी तरह से असाइन करो और फिर इसको इस तरह से मोड़ कर अब देखो, अब आपको ये ऊपर की तरफ ही पिन ढूंढनी है, हमें ट्वेंटी सिक्स ढूंढनी है। तो अब यहाँ से देखना शुरू करते हैं। यहाँ पे डी फोर्टीन है, डी ट्वेंटी सिक्स और ये डी ट्वेंटी सिक्स, ये पिन हमें मिल गई है।
तो जब भी ऐसे प्रोग्राम में कहेगा कि अपने सेंसर को इस वाली पिन पे ऐड कर दो, अटैच कर दो, तो हम इस तरह से पिन ढूंढकर इसमें अटैच कर देंगे, क्योंकि हमें डिफाइन करनी पड़ती है प्रोग्राम में कि कौन से पिन में हम कौन सा सेंसर यूज़ कर रहे हैं। सिमिलरली अब एक बार लेफ़्ट साइड की पिन ढूंढते हैं, इसमें फोर्थ पिन ढूँढने की कोशिश करते हैं, G P I O fourth. अब वही है कि पहले बोर्ड को ऐसे करो, फिर इसको अलाइन कर कर अब हमें पता है कि हमें नीचे वाले पार्ट में पिन ढूंढनी है। तो नीचे वाले पार्ट में ये देखिए, ये फोर्थ डी फोर है। कई बार आपको ऐसा लगेगा जब आप बोर्ड देखोगे कि काफ़ी पिन इसमें अवेलेबल नहीं है, पर डायग्राम में दे रखी है। जैसे फॉर एग्जांपल अब आप ये देखेंगे ये G P I O thirty six pin है, है ना। अब ये आप जब अगर बोर्ड में देखोगे तो ये थर्टी फोर तक इसमें पिन है, बाकी पिन ही नहीं है। और इसमें क्या लिखा हुआ है, इसमें कौन से थर्टी सिक्स पिन थी हमारी, सेकंड वाली है ना, ऊपर से सेकंड। अब इसमें सेकंड पिन क्या कह रही है कि ये वीपी है, है ना। तो इसमें हमेशा ध्यान रखिए कि इसमें ये मल्टीपल वैल्यूज़ होती हैं, तो इसमें G P I thirty six तो है, पर ये सेंसर वीपी भी है। तो ये ध्यान रखना कि अगर ये नहीं है तो ये होगी। अब बाकी इसका यूज़ क्या है ये हम बाद में देखेंगे। बाकी आ, मैं ये बताना चाह रहा था कि ये पिन सारी अवेलेबल हैं जो भी बोर्ड में रहती है। अब एक और केस है कि आपको पता कैसे चलेगा कि ये पर्टिकुलर बोर्ड का ही डायग्राम है। उसके लिए आप क्या करो, बोर्ड को उल्टा करो और इसमें देख लो। E S P thirty two dev kit V one, आपको कुछ नहीं करना है, बोर्ड का नाम उठाओ, सर्च करो E S P thirty two dev kit V one pin out diagram. तो पिन आउट डायग्राम लोगे तो आपको इस तरह से दिख जाएगा। ये मैंने रैंडम नट ट्यूटोरियल से करा है, इसमें बहुत अच्छे ट्यूटोरियल्स हैं, इसको मैंने काफ़ी फॉलो किया मेरे ख्याल से काफ़ी चीज़ों के लिए। तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हो या नेट से कुछ भी उठा सकते हो या इसी का स्क्रीनशॉट ले लो। तो एक ये चीज़ है जो हम इस तरह से पिन फाइंड आउट कर सकते हैं। बाकी अब मैं स्विच हो जाऊंगा वेब कैम पे, क्योंकि फोकस नहीं था इसलिए मेरे को इसमें मोबाइल पे आना पड़ा।
सो गाइज, ऐसा कि आपने देखा कि हम किस तरह से पिन इसमें फाइंड आउट कर सकते हैं और बोर्ड काफ़ी सिमिलर दिखता है जैसा कि आपको पिन आउट डायग्राम में दिखेगा, तो ये काफ़ी आसान हो जाता है देखना। अब अगला क्या है कि इसमें चिप कौन सी यूज़ होती है। तो चिप की हम जब बात कर रहे हैं तो चिप किस लिए हम कर रहे हैं कि आपको एक चिप होती है हर एक माइक्रो कंट्रोलर में जिससे वो कम्युनिकेट करती है। तो इसमें एक, इसमें जो चिप यूज़ होती है वो है C P two one zero two U S B to serial, बहुत कंसिस्टेंट चिप है वो, तो इसलिए E S P thirty two वाला वर्जन काफ़ी पॉपुलर रहा है। एक E S P एट टू सिक्स सिक्स करके कुछ एक मॉडल आता है, उसमें सी एच समथिंग वर्जन वाली चिप होती है, वो बिल्कुल भी मत लेना, क्योंकि उसमें बिल्कुल भी कंसिस्टेंसी नहीं है और विंडोज़ टेन में काफ़ी प्रॉब्लम रही है। मेरे काफ़ी मैंने मंगवाया था अली एक्सप्रेस से तो वो नहीं चले हैं। थोड़े सस्ते आते हैं वो बोर्ड, बट वो चलते नहीं हैं मोस्टली। तो मैं तो कहूँगा अवॉइड ही करना। तो जिसमें भी ये मेंशन हो C P two one zero two वही लेना। और मेरे ख्याल से E S P thirty two के सारे वर्जन्स में यही चिप यूज़ होती है, तो इसका थोड़ा सा ध्यान रख लेना। सी एच से related C H one four something है वो बिल्कुल भी मत लेना, सी एच से रिलेटेड कुछ भी मत लेना, वो बिल्कुल भी कंसिस्टेंट नहीं है, स्पेशली विंडोज सेवन में, तो ये ध्यान रखना। बाकी आ, अब हम देख लेते हैं कि आ, कौन सी आईडी हमें यूज़ करनी है। तो आईडी यूज़ करने के लिए हमें क्या करना है कि हमें इस साइट पे जाना है और यहाँ पे आर्डिनो की एक आईडी होती है। अब इसको कंफ्यूज मत करना कि आर्डिनो बोर्ड भी एक होता है और एक Arduino IDE है कि आर्डिनो के अंदर ही एस पी थर्टी टू चलता है। वो उसका मतलब ये है कि ये एक आईडी है, इसको बोलते हैं इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। सो शायद ऐसे ही कुछ होगा आईडी। तो इसमें क्या है कि ये हमें एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है कोडिंग करने के लिए। तो इसको यूज़ करने के लिए हमें कहाँ जाएं हम, इसमें चले जाते हैं। तो ये एक वेबसाइट है आर्डिनो वालों की, जिन्होंने अपनी आईडी प्रोवाइड की है। यहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर लेना लेटेस्ट, कुछ नहीं करना है, डिफ़ॉल्ट चीज़ों को नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप इंस्टॉल कर देना। जब आप इंस्टॉल कर दोगे, आप यहाँ पे सर्च करना कि आर्डिनो, ठीक है। जब आप क्लिक कर दोगे थोड़ा सा टाइम लेगा और ये लोड हो जाएगा। जब ये फर्स्ट टाइम लोड होगा तो ये आपको कि इस तरह का कुछ आउटपुट दिखाएगा, ठीक है। इसका मतलब आपका ये आ, लोड हो गया है, मतलब इंस्टॉल हो गया है Arduino IDE, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है कि इसमें E S P thirty two board कैसे ऐड करें। तो जैसे कि इसका नाम है आर्डिनो, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आर्डिनो बोर्ड्स के लिए ही आया था डेवलपमेंट में, बट बाद में इसका सपोर्ट E S P thirty two के लिए भी लाइक एक्सपेंड कर दिया। तो E S P thirty two के लिए आपको ये ऐड करना पड़ता है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, आ, मैं एक वर्ड फाइल खोल कर दिखाता हूँ आपको। ये इसका ट्यूटोरियल मैंने आ, मैंने यहाँ पे भी शायद मेंशन करा होगा, मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। कि काफ़ी कुछ मैंने फॉलो किए थे रैंडम ट्यूटोरियल्स के थ्रू ही। तो इसमें क्या करना है आपको, पहले Arduino IDE में जाओ, उसमें प्रेफरेंस में जाकर आपको ये जेसन फाइल ऐड करनी है, जिसका क्या करती है, पैकेज की एक डेफिनेशन ऐड कर देती है, जिससे आप सर्च कर सकते हो S P thirty two related boards. और फिर आप बोर्ड मैनेजर में जाकर उसमें आप पर्टिकुलर E S P thirty two से रिलेटेड बोर्ड फाइंड कर सकते हो। जब ये आपको मिल जाएगा तो आप इसको इंस्टॉल कर लो।
तो थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि ये कैसे करना है। तो ये आपके आईडी, ये पहले आईडी आई, इसमें क्या करो, फाइल में जाओ, प्रेफरेंसेस में गए, प्रेफरेंसेस में मैंने वही सेम कॉपी मार दिया है। अब ये देखो एक और बोर्ड है E S P thirty eight two eight six six, तो ये थोड़ा सस्ता आता है, तो इसका थोड़ा सा ध्यान रख लेना कि इसी चिप वाला, सी पी वाला ही चिप लेना। आप सेलर से भी बात कर सकते हो कि कौन सी चिप इसमें यूज़ हो रही है, सी एच वाली मत लेना। तो ये आपको ऐड करना पड़ेगा पहले, और ऐड करने के बाद आप ओके कर देना। फिर आपको क्या करना है, आप टूल्स में जाओ, बोर्ड में जाओ और बोर्ड मैनेजर में। बोर्ड मैनेजर में जाकर थोड़ा सा टाइम लेता है। देखो ये यहाँ पे ये लोड कर रहा है सारी डेफिनेशन बोर्ड्स की जितनी भी हमारे पास। और जब ये लोड हो जाएगा, इस पर आपको सर्च करना है ESP32। तो ये एक ही बोर्ड का आएगा। ये अपडेट के लिए कह रहा है, मैंने पहले से इंस्टॉल कर लिया है इसलिए ये अपडेट के लिए आ रहा है, वरना इंस्टॉल करके आएगा। तो ये स्क्रीन कुछ इस तरह की दिखेगी। जब आप इंस्टॉल पे क्लिक कर दोगे तो इस तरह से ये बार बढ़ेगी और फिर इस तरह से आपका लिखा जाएगा। तो ये ESP32 board आ गया। पता क्या चलेगा कि ये बोर्ड आ गया है, आप जाइए, क्योंकि जब भी आप कोई डेवलपमेंट लेते हो तो उसमें आपको बोर्ड चूज़ करना पड़ता है, क्योंकि आर्डिनो के लिए डिफरेंट बोर्ड है और ESP32 के लिए डिफरेंट। तो आप इसमें जाइए, ESP32 Arduino आ गया। अब मैंने यहाँ पे डेव मॉड्यूल सेलेक्ट कर रखा है, तो अगर आप रैंडम ट्यूटोरियल या कहीं और वेबसाइट से होगा उसमें डिफरेंट टाइप को आपको बोर्ड सेलेक्ट करने के लिए कहेंगे कि ये कर लो वो कर लो। जैसे एक ये do it ESP32 dev kit भी है, ये मेरे लिए चला नहीं था। तो मोस्टली क्या है कि जो आ, इंडिया में जो वर्जन्स अवेलेबल हैं ESP32 के, वो मोस्टली डेव मॉड्यूल में चल जाएंगे आपके, तो इसको ट्राई कर लेना, नहीं तो डेव किट वी वन भी आप ट्राई कर सकते हो। बट ये do it वाले यहाँ आते नहीं हैं क्योंकि थोड़े कॉस्टली होते हैं, क्योंकि ये कोई प्रीमियम कंपनी बनाती है इनको, तो इस वजह से ये यहाँ पे शायद अवेलेबल नहीं है। तो ये डेव किट वाले इसी पे चल रहे हैं, तो इसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो ESP32 आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। अब मेन बात आती है कि जो हमारा शायद नेक्स्ट टॉपिक भी होगा कि कंप्यूटर को कैसे डिटेक्ट हो। अब जैसे आप कहते हैं कि यार फॉल्टी प्रोडक्ट है, अब अभी तो आपने प्रोग्रामिंग सीखी नहीं है, आप first time ESP32 लेकर आए हैं और विंडो भी बहुत कम होती है सेवन डेज़ की, तो आपको एकदम कैसे पता चलेगा कि ये ESP32 working है या नहीं। तो 95% केसेस में क्या होता है कि अगर कंप्यूटर ने डिटेक्ट कर लिया ना तो बोर्ड सही निकलता ही निकलता है। तो उसको डिटेक्ट करने का के लिए क्या करना पड़ता है, आप क्या करोगे, डिवाइस स्टार्ट में जाओ, Device manager में जाओ और Device manager आप खोलोगे तो इसमें आप पोर्ट्स वाले सेक्शन में आ जाना। तो इसमें क्या होगा, जैसे ही आप अपना board ESP32 USB में ऐड करोगे ना तो यहाँ पे डिटेक्ट होना शुरू हो जाएगा। बट उससे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम इसको लगा रहे हो तो CP21 जो भी हमने चिप की बात करी थी C P two one zero two वाली ऑटोमेटिकली विंडोज़ 10 में अगर आप कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होती है, विंडोज़ 7 में कई बार ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होती है, तो वो होएगी पहले और उसके बाद फिर यहाँ पे डिटेक्ट करना शुरू कर देगा। और अगर नहीं होती है तो आप नेट पे बस ये डालना है C P two one zero two driver और वो भी आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे। तो जब वो इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको क्या करना है, यूएसबी लो, माइक्रो यूएसबी केबल लो जो भी आपकी फ़ोन की होती है, और इसको कनेक्ट कर दो इससे माइक्रो यूएसबी पोर्ट पे। ये कनेक्ट करा, जैसे ही आप कनेक्ट करोगे, एक तो यह है कि इसमें लाइट जलने लगेगी, जो एक इंडिकेशन है कि इसमें पावर तो जा रही है, ये बिल्कुल डेड नहीं है। और दूसरा इंडिकेशन क्या होगा, अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये कॉम सेवन में रजिस्टर्ड हो गया है, silicon less C P two one zero. तो ये एक ब्रिज बना देता है जिसके थ्रू आप आईडी से यहाँ इस वाले बोर्ड में अपलोड कर सकते हो। वो हम देखेंगे अभी जब प्रोग्राम बनाएंगे। तो ये इस तरह से डिटेक्ट हो जाएगा। और इसका ज़रूरत कहाँ पड़ती है, आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ याद रखिए कि कॉम सेवन पे आपका ये रजिस्टर्ड हुआ है। तो जब Arduino IDE में जाओगे आप और इसमें कॉम करके ऑप्शन होता है पोर्ट, तो पोर्ट में आपको ये कॉम सेवन वैसे बाय डिफ़ॉल्ट आ जाता है, पर आपको मेक श्योर करना है कि ये सेम पोर्ट यहाँ पे सिलेक्टेड हो, ताकि जब हम कोड अपलोड करेंगे तो ये क्या करेगा, सीरियल टू यूएसबी कन्वर्ट करेगा, तो जो भी हमारा डेटा होगा वो यूएसबी के थ्रू इसमें ट्रैवल करेगा। तो उसके लिए आपको एक पर्टिकुलर पोर्ट बताना पड़ेगा, तो यहाँ पर ये आप यूज़ कर सकते हो। तो अभी हमने Overview लिया था ESP32 का, इसका पिन आउट देखा था। अब हम देखेंगे कि इसमें कोड हम अपलोड कैसे कर सकते हैं। हमने Arduino IDE install कर ली, उसमें ESP32 board भी इंस्टॉल कर लिया। अब बचा ये है कि इसमें हम कुछ कोड अपलोड कर कर देखें ताकि हमें ये पता चले कि ये flash हो रहा है या नहीं हो रहा। तो पहला स्टेप था कि इसमें आप इसको इसमें यूएसबी इंसर्ट कर कर PC से कनेक्ट करें और उसमें देखें कि ये डिटेक्ट हो रहा है नहीं हो रहा। अब सेकंड स्टेज है कि इसमें कुछ अपलोड हो रहा है नहीं हो रहा। हम एक सिंपल Blink Program बनाएंगे। इसमें एक एलईडी है जो पिन टू पर रजिस्टर्ड है, तो उस पिन टू को मैनिपुलेट कर कर हम कोशिश करेंगे कि उसको Blink करवाएं। ठीक है, उसके लिए आप Arduino में आ जाइए। Arduino में आपको मेक श्योर करना है बिफोर लाइक जो भी कोड करने से पहले कि आपने बोर्ड सही यूज़ करा हुआ हो। तो मैंने ये डेव मॉड्यूल यूज़ करा हुआ है। अपलोड फ्रिक्वेंसी भी आप मैच कर लेना। इस, इस टाइम हम nine two one six zero zero कर रहे हैं, वन वन फाइव टू भी होती है, इसके बारे में और बाद में डिस्कस करेंगे। बाकी ये सीपीयू फ्रिक्वेंसी है और ये भी बाय डिफ़ॉल्ट रहती है, तो ये सब ध्यान रखना। अब ये देखिए यहाँ पे पोर्ट नंबर जो है ये कॉम वन आ रहा है, पर जैसे ही मैं इसमें ESP32 connect करूँगा यहाँ पे पोर्ट कॉम सेवन आ जाएगा। तो एक ये चीज़ भी मेक श्योर करनी है आप कोड लिखने से पहले। तो जैसे हम अगर फाइल न्यू करेंगे तो इस टाइम हमारे पास ये कोड आता है। इसमें क्या है, एक तो वॉइड सेटअप है, इसमें क्या करते हैं हम पिन बताते हैं कि भाई ये डिजिटल इनपुट के लिए या आउटपुट के लिए, एक तो ये, और दूसरा लूप। लूप में हमें क्या करना है, तो ये लूप क्या करता है, ये रिपीट करता रहता है। जैसे आप बैठे हुए आप सुनना चाहते हो ना कुछ, तो आप हमेशा कॉन्स्टेंटली सुनते रहोगे, हाँ हाँ कुछ होने वाला है। तो ऐसे ये लूप भी बार बार चलता रहता है कि इनपुट लेने के लिए। तो इसमें आप ऐसा लिख सकते हो कि भाई लाइट ऑन कर, फिर वेट कर, लाइट को ऑफ कर, फिर वेट कर और फिर लाइट ऑन कर। तो ऐसे ही कुछ हमने इसमें लिखा है। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड कोड है। इसमें सेटअप में पहले तो हम पिन मोड बता देते हैं। इसमें हमने पिन टू को आउटपुट दिया है क्योंकि एलईडी हमारी पिन टू पर है। तो ये मैंने सर्च किया था तो उससे मेरे को पता चला कि एलईडी पिन टू पर है। बहुत बेसिक हेलो वर्ल्ड जैसे हम बनाते हैं उसी टाइप का ये प्रोग्राम होगा। तो इसमें आउटपुट हमने डिफाइन कर दिया पिन मोड। अब हमें क्या करना है, इस पिन को यूज करना है हाई और लो के लिए। तो हाई मतलब ऑन एंड टू मतलब आई मीन लो मतलब लो। तो हम क्या कर रहे हैं, लूप चलता रहेगा एवरी लाइक माइक्रो सेकेंड्स। पर इसमें हम क्या कर रहे हैं, जैसे ही प्रोग्राम अपलोड हुआ और चालू हुआ, इसमें हमने सबसे पहले हाई कर दिया, फिर हमने डीले दिया। ये 1000 माइक्रो सेकेंड है, मतलब 1000 इक्वल टू 1 सेकेंड। तो 1000 माइक्रो सेकेंड दिया, डिले हुआ मतलब लाइट जली, फिर एक सेकेंड का वेट हुआ, फिर क्या करा हमने, इसको लो कर दिया, उसको ऑफ कर दिया, फिर वन सेकेंड का डिले हुआ। तो ये एक ब्लिंक बिहेवियर हमें देता है। ये ऑन हुआ, ऑन हुआ, वेट करा, ऑफ हुआ, वेट करा, फिर ऑन हुआ, इस तरह से। तो अब इसको कनेक्ट कर लेते हैं। इसको जैसे हम कनेक्ट करेंगे, इसमें ये एलईडी दिखने लगेगी आपको, जल रही है। और ये जब टूल्स और कॉम में जाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा जो आपने पहले कॉन्फ़िगर कर दिया था। एक तो ये चीज़। बाकी अब आपको क्या करना है, इस पे या तो वेरीफाई कर लो। वेरीफाई से क्या होता है, एक बार कंपाइल कर लेता है। बाकी इसको अपलोड को यूज़ करोगे तो ये पहले वेरीफाई करेगा, फिर अपलोड के लिए ये कमांड दे देगा। तो पहले वेरीफाई करके देख लेते हैं। वेरीफाई का और कंपाइल का क्या बेसिक मोटिव होता है, जैसे आपने मान लो यहाँ पे सेमीकोलन लगाना भूल गए, ये डिजिटल राइट की स्पेलिंग गलत हो गई, तो ये सब ये चेक कर लेगा और कोई बग बगी कोड आपको नहीं भेजेगा उसमें कंट्रोलर में। तो अब ये देखिए आपका ये कंपाइल हो गया है और इसमें क्या बता रहा है कि ये इतनी बाइट्स, मतलब twenty two lakh seven thousand seven hundred five bytes ये अपलोड हो सकती है, जो कि 15% है इसका स्पेस का। तो हर एक माइक्रो कंट्रोलर में एक स्पेस आता है, जो भी हम कोड अपलोड करते हैं वो एक डेटा डेटा होता है जिसकी कुछ मेमोरी होती है, तो वो अपलोड करते हैं तो उसमें स्टोरेज स्पेस होता है। अब जैसे मान लो आपकी अभी तो ये सात आठ लाइन है, अगर मान लो ये हज़ार लाइन का कोड होता तो आपको ये भी मेक श्योर करना होता है कि ये इसके विद इन इसके अंदर ही रहे, है ना। अगर इससे ऊपर जाता है इसका मतलब आपका कॉम्प्लेक्स कोड है, तो ये माइक्रो कंट्रोलर आपके प्रोजेक्ट के लिए सही नहीं है। तो इसके लिए आपको फिर बीगल बोन या जिसमें रैम आती है, जैसे वन जी बी रैम, जैसे रेसबेरी पाई है, तो इस तरह के बोर्ड के लिए आपको देखना पड़ेगा फिर। अभी हमारा सिंपल सा है तो इसलिए हम इसको यूज़ कर पा रहे हैं। तो 15% देखो इसने मेमोरी ले लिया फिर भी। और बाकी ये है मैक्सिमम इज़ दिस अलाउड. तो एक तो ये चीज़ हो गई। बाकी अब इसको अपलोड कर देते हैं। अपलोड के लिए अपलोड का बटन दबा दें। कई बार होगा यहाँ पे एक एरर आएगा कि बोर्ड इज नॉट डिटेक्टेड, तो उस केस में आपको ये इन वाली या बूट वाली सेवन सेकंड्स के लिए आप इसको दबाए रखना, तो ये तो यहाँ पर ये इस सेक्शन में इसको डिटेक्ट कर लेता है। अब जैसे ये देखिए ये राइट करना शुरू कर दिया इसने, मतलब इसने डिटेक्ट कर लिया। और अब आपको क्या करना है, इसको बटन दबाना है हार्ड रीसेट, और आप देख सकते हैं अब ये प्रोग्राम इसमें अपलोड हो गया। अब ये ब्लू एलईडी जलने लगी है, जो जलती है फिर वन सेकंड वेट करती है, फिर जलती है, फिर वन सेकंड वेट करती है, फिर ऑफ हो जाती है, फिर जलती है। तो ये देखिए कि ये छह लाइनों से हमने एक लॉजिकल सर्किट बना दिया। अब इसमें आप कुछ भी लगा सकते हो भाई, दस सेकंड हो फिर जले, फिर पचास सेकंड का वेट दे दो फिर जले, तो इस तरह से आप कुछ भी लाइक लॉजिक लिख सकते हो। तो ये बहुत हेलो वर्ल्ड टाइप का प्रोग्राम है। तो इससे हमने ये टेस्ट कर लिया कि माइक्रो कंट्रोल हमारे प्रोग्राम के थ्रू भी रिस्पॉन्ड कर रहा है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि वाईफाई स्कैनिंग के लिए और ब्लूटूथ स्कैनिंग अगर देखनी हो, क्योंकि जब भी आप बोर्ड लोगे ये सब चीज़ें आपको चलाकर देखनी पड़ेगी ना, तो वो चीज़ें हम और देखेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो बेसिकली इस वीडियो के लिए यही था। और आप देख सकते हैं कितना इजी था ये सब करना कि हमने आर डी I D भी इंस्टॉल करी, उसमें E S P thirty two board install किया और फिर हमने एक प्रोग्राम में अपलोड किया। और बहुत बेसिक प्रोग्राम था, उसमें ज़्यादा कुछ कोडिंग नहीं थी। दो फंक्शन बने हुए हैं, उसके अंदर हमने सिर्फ डिजिटल राइट और डिजिटल, डिजिटल राइट ही कराया, एक बार हाई और एक बार लो, और हमने एक तरह से माइक्रो कंट्रोलर लेवल पर हमने कोडिंग कर दी है। तो ये इतना काफ़ी आसान है और मेरे ख्याल से ये काफ़ी है इस वीडियो के लिए। और गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आप चाहते हो कि मैं और वीडियोस बनाऊं तो आप लाइक्स एंड सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे को मोटिवेशन मिले, ताकि मैं और वीडियोस बना सकूं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो देखने के लिए और अपना ख्याल रखिएगा। बाय।